3 exercise to treat puffy eyes जीवन कोश पर आपका स्वागत है दोस्तों आज हम सीखेंगे वो तीन योगासन जो की puffy eyes से आपको छुटकारा देंगे तो चले शुरुवात करते हैं और जानते हैं कौन से हैं ये तीन आसन पश्चिमो तानासन से पहले आप मैट ले लीजिए एक और अपने पैरों को इस तरह से सामने की और फेला लीजिए और दोनों पैर मिले होने चाहिए कमर को सीधा कीजिए दोनों हाँ साइड में रखके आपको कमर को जाधा सीधा रखना है उसके बाद आपको दोनों हाथों को उपर की और ले जाना है और स्पाइन को उपर की और खीशते हुए दोनों हाथों को उपर की और खीशते हुए नीचे की और आना है कि आपको अपनी स्पाइन को जादा से जादा सीधा रखने का ट्राय करने और उसी स्पाइन लॉंग स्पाइन के साथ आपको इस तरह से मुच्छा आपको कुछ देखित के लिए अपने फॉर हेड को घुटनों पर लगाना है आप इसमें अंगुथ्य भी पखर सकते हैं या अपने पैरओं को भी पखर सकते हैं जो बगलर हैं वो ज्यादा जल्दी आगे नहीं जुख पाते हैं क्योंकि उनकी बाडी में फ्लेक्सिबिल्टी नहीं होते लेचीला पन नहीं होता है तो सीधा हाथों को अब कर करके थोड हालासन तो सबसे पहले अपने मैट पर जिछ लिजिए इसको इस्तरा से बैठ है उस पोजिशन में सीधे हो जाए सबसे पहले आपको पैरों को सिधा है करमल को सिधा रखना है और दीरे से नीचे लेट जाना है अपने मैट के और दोनों हाथ आपके हिपस के साइड में रहेंगे इस तरह से ना ज़्यादा नीचे रखने हैं ना ज़्यादा भार की और अब धीरे-धीरे दोनों पैरों को एक साथ ऊपर की और ले जाना है श्वासको अंदर खीचते हुए तो हम 30 डिगरी से 60 डिगरी से 90 डिगरी तक पैरो को यहां पर पहले ले आएंगे अब यहां से हाफ जाते हुए जब आप पीछे की और जाएंगे तो आपको पूर अश्वास भार की और छोड़ना है और धीरे से पैरों को पीछे की और ले जाना है धीरे वापिस आना है और दोन पैरों को बिलकुल अराम से रिलाक्स मोर्ट में और शवासन में लेट जाना है चक्रासन तो शुरू करते हैं चक्राशन उससे पहले क्या करने म्याइब आपको सबसे पहले मैक पर सिधा लेट जाना है आपके दोनों हाथ पीछे की और लाइग आपके जो शूल्डर्स है इस पर पाम्स को बिल्कुल सीधा करते हुए अंगुठा भी उपर की और आपको यहाँ पर प्लेस करना है बिल्कुल अंदर की और ना जादा ऊपर रखना है ना जादा अंदर की और पोस्टर को है जाज ज्यादा पास लाने की उकोशिश करने आपको तो शुरू करते हैं धीये से इनहेल करते हैं आपको जाना है अलबो को स्ट्रेट करने कर ट्राइब करना है ज्यादा से ज्यादा और आपके नीज भी और नीचे आते हैं आपको राम से नीचे आना है बिल्कुल उसी पॉस्टर में दोना हाथों को नीचे रखते हुए इसको काउंटर पोस्ट मतला आपको सुब्त पबन में आना है नेक को राम से नीचे की और छोड़ना है और फिर पैरों को धीर धीर सी दे नीचे और रिलाक्स थोड़ी देर शवासर में लेट जाना है तो ये थे वो तीन योगासन जो की पफी आइस से आपको छुटकारा देंगे आशा करते हैं आज का ये खास वीडियो आपको पसंद आया होगा और अगर ये वीडियो पसंद आया है इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें जीवनकोश को इसी के साथ ही जीवनकोश में अभी के लिए बस इतना ही